दोस्तों आप लोगों को स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है यहाँ पे कि मुझे यहाँ पे जो लोन अमाउंट दिया गया है, इस लोन को लेने के लिए किसी भी प्रकार की CIBIL स्कोर का दरकार नहीं है, यानी कि जीरो CIBIL अगर आपका है फिर भी ये कंपनी लोन देता है। ना इनकम प्रूफ, ना बैंक स्टेटमेंट, ना ही I T R, सिर्फ आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन देना है और आधार कार्ड का आपको सिर्फ फोटो लगेगा। इतना करने के बाद एक हज़ार से लेके बीस हज़ार तक का personal loan ये आपको सीधे आपके बैंक अकाउंट के अंदर दे देता है। और ऐसे में बहुत सारे लोगों का हमारे पास कमेंट आ रहा था कि भैया ये जो एप्लीकेशन है ये बीस हज़ार तक का personal loan प्रोवाइड करवा देता है, तो क्या ये एप्लीकेशन से हमें लोन लेना है या नहीं लेना है? क्योंकि देखिए प्ले स्टोर पर बहुत सारे ऐसे फेक एप्लीकेशन भी अवेलेबल है और बहुत सारे रियल एप्लीकेशन भी अवेलेबल है, और इसीलिए मैंने इस एप्लीकेशन से खुद ट्राई किया। तो स्क्रीन पे आप लोगों को क्या दिखाई दे रहा है कि पंद्रह सौ का मुझे यहाँ पे लिमिट मिला है, ठीक है। अगर मैं इस लोन को अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर करना चाहूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अप्लाई now के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखिए साफ साफ कंपनी ने यहाँ पे बता दिया कि हमारा जो लोन है वो टोटल आपका जो है यहाँ पे पंद्रह सौ का लोन अप्रूवल होगा, सर्विस चार्ज छः सौ रुपया यहाँ पर कटेगा और आपको जो बैंक अकाउंट के अंदर मिलेगा नौ सौ और यहाँ पर ये लोन सात दिन के लिए मिलेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम अप्लाई के ऊपर क्लिक कर दिए तो यहाँ पे देखिए बिटवीन ट्वेंटी फोर आवर्स यानी कि चौबीस घंटे के अंदर ये पैसा मेरे बैंक अकाउंट के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिसको पैसे की जरूरत पड़ जाता है, वो लोन लेना तो चाहता है लेकिन उनको समझ नहीं आता कि कौन सा एप्लीकेशन से लेना है। ऐसे में वो लोग क्या करते हैं, ऐड के थ्रू में बहुत ऐसे जब आप यूट्यूब चलाते हैं, इंस्टा, फेसबुक, कहीं पर भी आपको लोन एप्लीकेशन का ऐड दिख जाएगा, उसमें साफ साफ बताया जाता है कि बिना CIBIL स्कोर का लोन मिलता है। लेकिन क्या लोन लेना आपके लिए सही रहेगा या नहीं, तो वो भी आपका जानना जरूरी है ताकि आगे चलकर दिक्कत ना हो। तो आज के इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे जो एप्लीकेशन के बारे में बात करने जा रहे हैं उस एप्लीकेशन का नाम है एम कैपिटल रिलायबल एप्लीकेशन, ठीक है। और इस एप्लीकेशन का अगर डाउनलोड की बात करें तो दस हज़ार, सिर्फ दस के, मतलब दस हज़ार लोगों ने ही इंस्टॉल किया है, डाउनलोड है फोर पॉइंट सेवन का। अब देखिए ज़्यादातर यूट्यूबरों को आपने कहते हुए सुना होगा कि वे ऐसे लोन एप्लीकेशन से लोन ट्राई कीजिए जिसका रेटिंग फोर पॉइंट सेवन है, तो इसका तो रेटिंग फोर पॉइंट सेवन है, डाउनलोड भी दस हज़ार है। और अगर आप रिव्यू भी पढ़िएगा तो यहाँ पे देखिए रिव्यू जितने भी हैं सभी में five star five star review यहाँ पे लोगों ने दिया है। तो ऐसे एप्लीकेशन से क्या लोन लेना सही रहेगा? अब मैं आप लोगों को इसका रियलिटी बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले अगर इसके अबाउट सेक्शन को हम चेक करते हैं तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ये कंपनी कह रहा है कि भैया आपको सिंपल सा रजिस्टर करना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन डालना है, दो हज़ार से लेके बीस हज़ार तक का ये कंपनी लोन प्रोवाइड करवाता है। तीन महीना से लेके चौबीस महीने के बीच में आपको टाइम मिलेगा।
अठारह परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट लगेगा। लेंडिंग पार्टनर कौन है? I I F L finance limited, ऐसा कंपनी यहाँ पे बोल रहा है। एज लिमिट कितना है? अठारह साल। इंडियन सिटीजन आप होना चाहिए। पेन और आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए और आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जितना भी चीज अबाउट पे लिखा है ऐसा एप्लीकेशन में कुछ भी नहीं है। कैसे? जैसे कि मैंने यहाँ पे आप लोगों को दिखा दिया कि मुझे लोन अमाउंट कितना दिन का मिल रहा है, सात दिन का। यहाँ पे कंपनी कितना क्लेम कर रहा है, यहाँ पे क्लेम कर रहा है कि साठ से नब्बे दिन का मिलेगा। यानी कि पूरी तरह से ये एक फेक एप्लीकेशन है। फेक एप्लीकेशन का मतलब समझ रहे हैं, सिर्फ सात दिन के लिए टाइम देगा। ये कंपनी कोई भी R B I N B F C से रजिस्टर नहीं है। ये कंपनी आपको बिना CIBIL स्कोर का लोन तो दे देगा, लेकिन आप उसके बदले में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आपसे लेगा। साथ में अगर आप सही टाइम पर पेमेंट नहीं कर सकते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हरासमेंट भी करेगा, परेशान भी करेगा, यहाँ तक कि गंदी गंदी फोटो भी वायरल आपका हो सकता है। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि ऐसे एप्लीकेशन से कभी भी ट्राई नहीं करना। अगर आपको सच में पैसे की ज़रूरत है, इमरजेंसी किसी को भी हो सकता है, अगर आपको सच में ज़रूरत है तो आपको कैसा एप्लीकेशन से लोन लेना चाहिए, वो एप्लीकेशन का डाउनलोड कम से कम तो आप देखिए कि मिलियन में होना चाहिए। उसके बाद वो कंपनी आरबीआई एनबीएफसी से रजिस्टर होना चाहिए और उस कंपनी में जब आप लोन अप्लाई कर रहे हैं तो जो लिमिट, जो टाइम आपको मिलेगा वो कम से कम साठ से नब्बे दिन का ऊपर होना चाहिए। अगर ये सारा चीज़ कोई कंपनी दे रहा है, उसका मतलब क्या है, एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी है। अब मैं मान लेता हूं कि आपका CIBIL स्कोर खराब है, आपको लोन तो चाहिए, लेकिन इस एप्लीकेशन से आप ट्राई नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये तो एक फेक एप्लीकेशन है। तो फिर कौन सा एप्लीकेशन से आप यहाँ पे ट्राई कीजिएगा, तो उसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो कौन सा एप्लीकेशन से आपको ट्राई करना है, ठीक है। तो सिंपल सा आपको करना क्या है, जो तरीका मैं बता रहा हूँ उसमें आप जाइए, मोर वीडियो के सेक्शन को चेकआउट कीजिएगा। तो हमने अपने डिस्क्रिप्शन पे दो बेस्ट लोन एप्लीकेशन का लिंक दे दिया और दोनों जो कंपनी है एनबीएफसी से रजिस्टर है और दोनों कंपनी से आपको लोन मिल सकता है। बाकी उस पर ट्राई कीजिएगा, और नहीं तो देखिए कल ही मैंने एक वीडियो अपलोड किया जिसमें मैंने बताया आपको कि अर्जेंट में personal loan लो CIBIL पर कैसे कर कर मिलेगा, कौन सा एप्लीकेशन है, इस वीडियो में मैंने बता रखा है। यहाँ पे देखिए फिर से अगर अबाउट में चलता हूँ तो यहाँ पे देखिए, छोड़ो loan app का चक्कर। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, एप्लीकेशन पे दिन रात ट्राई करते रहते हैं और एप्लीकेशन से लोन नहीं मिलता है, लेकिन वो उनको पता नहीं है कि वेबसाइट भी बहुत सारा है जो लोन प्रोवाइड करवाता है, उसमें से कुछ सरकारी वेबसाइट है, कुछ अनसरकारी वेबसाइट है। तो सरकारी वेबसाइट से अगर आप सरकारी लोन लेना चाहते हैं तो इस इस, इस वीडियो को देख लीजिए। इस वीडियो में मैंने पूरा डिटेल्स में एक्सप्लेन किया हुआ है, तो इस वीडियो को देखिए। खराब CIBIL स्कोर पर personal loan सिर्फ छियालीस सेकंड में, वो भी बिना इनकम प्रूफ का, तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। यानी कि हमने अपने चैनल पर जिस प्रकार की आपको लोन का दरकार है उस प्रकार का वीडियो ऑलरेडी बना के अपलोड कर दिया है। तो आपको करना क्या होगा, पूरा वीडियो को देखना होगा, सीखना होगा, समझना होगा।
उसके बाद आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो अगर आप वैसे हिसाब से अप्लाई कीजिएगा तो आपका लोन मिलना यहाँ पर तय है। फिर भी मैं बता दूं कि काफ़ी ज़्यादा अगर पैसे की नीड है, इमरजेंसी है, तभी अप्लाई कीजिएगा। बेफिजूल में कभी भी personal loan के लिए अप्लाई नहीं करिए। और जब भी लोन ले रहे हैं टाइमली पेमेंट कीजिए, टाइमली पेमेंट नहीं कर सकते हैं personal loan को अवॉइड कीजिए, क्योंकि अगर आप एक बार लोन लेते हैं सही टाइम पर पेमेंट नहीं कर पाइएगा, CIBIL स्कोर खराब होगा, साथ में कंपनी का जो है आपको कॉल वगैरह आ सकता है। तो इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है। बाकी ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं हर एक वीडियो में जो भी लोन एप्लीकेशन पर रिसर्च करता हूँ उसका ईमानदारी पूर्वक आप लोगों के सामने रखने का कोशिश करता हूँ। अगर वो एप्लीकेशन मुझे गलत लगता है तो मैं गलत बोल देता हूँ, अगर वो एप्लीकेशन सही है तो मैं उसको सही बोलता हूँ। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो के अंदर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को शेयर किया, आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कॉमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कॉमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।